दस दिवसीय निमाड़ के प्रसिद्ध संत सिंगाजी मेला में शरद पूर्णिमा पर तीन लाख से अधिक भक्त सिंगाजी समाधि स्थल पहुंचे। शुक्रवार की देर शाम तक अस्सी हजार के लगभग श्रद्धालु संत सिंगाजी बाबा के पास पहुंचे थे। मुख्य दिवस शरद पूर्णिमा होने पर शनिवार को दिन भर भीड़ से आवागमन बड़ी संख्या में दोपहिया और चार पहिया वाहनों के माध्यम से आवाजाही रही। जानकारी के अनुसार प्रतिवर्ष अनुसार सिंगाजी बाबा का सुबह प्रातःकाल में समाधि को पंचामृत से स्नान कर भोग लगाया जाएगा। चंद्र ग्रहण होने से बाबा की समाधि पर तीन बजे झाबुआ के राजघराने से निशान आया व अन्य भक्तों द्वारा पैदल जगह निशान भी चढ़ाए गए। महाआरती हुई, जिसमें भारी संख्या में सिंगाजी बाबा के भक्तगण जो खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, छिंदवाड़ा, इंदौर, बैतूल, खरगोन जिले सहित महाराष्ट्र अन्य प्रदेशों से दर्शन को पहुंचे थे, जिनके द्वारा मुख्य प्रसादी घी, नारियल, चिरौंजी संत सिंगाजी महाराज को चढ़ाया गया। आपको बता दें कि निमाड़ के चमत्कारी संत सिंगाजी महाराज खाने को चमत्कार भक्तों ने साक्षात देखे। खरगोन जिले से पहुंचे सिंगाजी बाबा के भक्त रामदास ने बताया, बाबा के अनेक चमत्कार हमने देखे हैं और हम हर वर्ष बाबा की समाधि स्थल पर दर्शन को पहुंचते हैं, जहां हम बाबा की समाधि स्थल पर अपने पशुओं के लिए बेल समाधि पेड़ छूकर अपने पशुओं को बांधते हैं, जिससे उसे कोई बीमारी ग्रसित नहीं होती। इसी प्रकार हमारी खेती में भी हम समाधि से जल को लेकर जाते हैं और अपने खेतों में सींचते हैं, जिससे हमारे खेतों में अच्छी फसल और उत्पादन हो। ऐसी कामना कर हम बाबा की समाधि से दर्शन कर पहुंचते हैं। मुख्य दिवस होने पर सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस की चाक चौबंद व्यवस्था रही। बाबा की समाधि स्थल पर हर वर्ष से चली आ रही परंपरा किसी भक्त के द्वारा समाधि स्थल पर कच्ची कैरी अर्पण की जाती है, जिसकी अनेक मान्यता विद्वानों द्वारा बताई गई है। कच्ची कैरी कहाँ से आती है इसका तो पता नहीं चलता, पर सिंगाजी बाबा के भक्तों द्वारा यह कैरी बाबा की समाधि पर अर्पण की जाती है, जिसका प्रसाद शरद पूर्णिमा के दिन वितरित किया जाता है। जिस किसी महिला को संतान का सुख नहीं होता, उसे कच्ची कैरी के प्रसाद को लेने के बाद संतान की प्राप्ति होती है। ऐसी परंपरा वर्षों से चली आ रही है। खंडवा से रोमी सलूजा की रिपोर्ट।